आपके साथ शेयर करने जा रही हूं कि कैसे हमने एक्जाम में थोड़े टाइम में अपने कोश्चन को सॉल्व करना होता है ठीक है तो शॉटकट ट्रिक्स देखेंगे यहां पे हम किसी फ्रेक्शन को परसेंटेज में बदलने के जैसे के हमने आपको एट मैजिक रूल्स जिन्होंने देखी वो देख लेए एट मैजिक रूल्स करवाएं हैं और लाइव सेशन हमने प्रेक्टिस सेट के लिए किये हैं दी आई के राइट तो एक्जाम में काफी स्टुजन्स को यह प्रॉब्लम रहती है कि दी आई के कोश्चन को हम सॉल्व नहीं कर सकते तो वो हमने उन प्रॉब्लम्स को उन वीडियो में कवर किया है और जो प्रीवियस यह के कोश्चन्स है डी आई के वो अभी हम अपकमिंग वीडियो में अपने कवर करेंगे तो अगर मैजिक रूल्स नहीं देखे आप उनको चेक कर लेना आज हम उन्हीं चीजों को आगे बढ़ रहे हैं तो काफी स्टुडेंस की क्वेरी जा रही थी कि हमने डी आई को कैसे सॉल्व करना है डेटा इंटर्पेटेशन के कोश्चन्स को ग्राफ को चार्ट को कैसे सॉल्व करना है वो हमें आ चुका है लेकिन हमें मैथधर चाहिए कि हम फ्रेक्शन को जल्दी से कैसे सॉ करने की जरूरत पड़ती है, तो उसके regarding हमने कैसे उसको solve करना है, पहली चीज, अगर आपको one by one को percentage में बदलना हो, one by one क्या है, एक fraction है, और percentage में अगर बदलना हो, तो ये हो जाएगा hundred percent, मतलब divide में भी one है, उपर भी one है, तो fraction थी, fraction को हमने percentage में बदल दिया, तो वो क्या आगया हमारा hundred percent, right, अगर one by two हो, उसको हमने percentage में बदलना हो, किसी भी चीज़ का one by two हो, तो वो 50 percent हो जाएगा उसका, right, ठीक है, one by two को अगर हमने percentage में बदलना हो, तो क्या हो जाएगा, 50 percent, अब आगे देखते हैं, one by four, one by three बात में देखते हैं देखिए जी ध्यान से, one by four कैसे बना, one by two multiply one by two, one by two, one by two, multiply करके one by four हो गया, ठीक है, तो इसको अगर fraction में बदलना है, तो आपके दिमाग में होना चाहिए, कि one by two कितने percentage होता है, one by two, already मैं आपको बता चुकी, 50 percent होता है, right, तो हमने 50 percent का one by two करना है, तो वो क्या 25 percent, it means, one by four अगर हो, fraction में one by four है, उसको हमने percentage में बदलना है, तो वो क्या आजाएगा हमारे पास 25 percent, right, मतलब हमने करना क्या है, आपको ये one से लेके, one by one, one से लेके, one by twenty तक fractions की आपने practice करनी है, और exam में आपके oral याद होना चाहिए, कि अगर one by three है ना, तो वो 33.33 आजाएगा, 33.33 percentage आजाएगा, right, ठीक है, तो ये चीज़े आपको quickly आनी चाहिए, मैं अभी इसके methods बता रही हूँ आपको, आपने इनको note करना है, वीडियो में समझने के बाद, आपने इनको note करना है, ठीक है जी, आगे चलते हैं, one by four हो गया अब हम देखते हैं, one by eight, one by eight को हम लिख सकते हैं, one by two multiply one by four, one by four याद हो, आपके already हम कर चुके, one by four कितना होता है, 25%, अब 25 percentage को अगर हम divide करें two से, तो 25 का half हम two से divide उसको कर रहे हैं, तो क्या आजाएगा हमें पता है, 12.5%, तो सीधा हमें quickly exam में हम निकाल सकते हैं, अगर किसी चीज़ को आपने one by eight है आपके पास, जा eight से divide करना है, तो आपके दिमाग में आना चाहिए, कि eight से, अगर one by eight हो, तो हम उसका सीधा 12.5 एक सकते हैं, राइट, आगे देखते हैं, अगर one by sixteen आजाए, तो क्या होगा, one by eight half, one by two, ठीक है, one by two, 12.5, तो ये कितना आजाएगा, 6.25, मैं दुवारा से आपको बताना चाहती हूँ, एक बार आप सुनते जाए, हाजी, क्या कर रहे हैं हम, fraction को percentage में बदल रहे हैं, राइट, अगर exam में हमें कहीं भी fraction को solve करना हो, लाइक, four by seven, multiply hundred, इसको solve करना है, तो ये आपकी निए complex हो जाता है, आप क्या करोगे, four hundred divided by seven, तो ये काफी complex हो जाता है, लेकिन अगर आपके दिमाद में, वहाँ पे exam में बैठे हुए, four by seven का याद हो, जा one by seven का याद हो, के one by seven इसकी equal होता है, ठीक है, तो उसकी multiply four से करके आप very easy list को solve कर सकते हो, आपको divide के चकर में पढ़ने की जरूरत नहीं है, तो मैंने उसके regarding आपको बुला है, के आपको एक बड़ा एक से लेके, one over twenty तक, जो fractions है, उनकी corresponding, जो percentage value है, वो याद होनी चाहिए, और याद करनी की tricks मैं आपको बता रही हूँ, 1 by 1, 1 by 2, 1 by 4, 1 by 8, 1 by 16, हम discuss कर चुके हैं, अब हम देखते हैं, जो values हमने in between छोड़ी है, उनको, ठीक है जी, तो in between, 1 by 2 के बाद क्या होता है, हमारा 1 by 3, 1 by 3 is equal to, क्या होगा, यह होता है, 33.33, अब 1 by 3 आपको याद रखना है, इससे हम बना सकते हैं, 1 by 6, बनाएं, देखें, 1 by 6 क्या होगा, 1 by 2 multiply 1 by 3, 1 by 3 क्या है, 33.33, अगर इसको divide करेंगे हम, 1 by 2 से, तो हमें पता है, यह आजाएगा हमारा 16.66 percentage, यह अभी करते वक्त आपको शायद complex लग रहा हो, लेकिन जब इसकी practice कर लोगे, फिर बड़ा easy लगेगा आपको, 1 by 6 जैसे हमने निकाल लिया, अब हम देखते हैं, 1 by 9, 1 by 9 क्या आजाएगा, 1 by 3, multiply 1 by 3, 1 by 3, 33, 3, हाजी, 1 by 9 क्या आजाएगा, हमारे पास, simple, 1, 1, 1, 1 percentage, right, क्यों, क्योंकि, 3, 3 को अगर 3 से divide करेंगे, तो 1, 1 आजाएगा, ठीक है जी, अब आगे देखते हैं, अगर हमने 1 by 10 निकालना हो, तो यह आपको very easily conform ही होगा, भी क्या होगा, क्या आजाएगा, बुलो, हाजी, तो यह आजाएगा, आप अगर खुद solve करके देखोगे, 10%, ठीक है, तो ऐसे हमने इन fractions को याद रखना है, exam के लिए, और इनको exam में use करना है, याद रखने की tricks क्या है, जैसे 1 by 9 का आपको याद हो गया, 11.11, ठीक है, ऐसे ही, 1 by 11 का अभी मैं आपको note करवाने जारी हूँ, वो होता है 9.09, अब दुबारा से दिखते हैं, यह कैसे है, देखिए, 1 by 9 का क्या है 11.11, और 1 by 11 का क्या है 9.09, तो यह एक तरह की, ऐसे आपने याद रखने है, ठीक है जी, तो इसकी practice करनी है, आपने जादा से जादा shortcut की, और आप exam में easily इसको solve कर सकते हैं, अभी हमने 5 वाली series नहीं देखी, उसको check करते हैं, 1 by 5, आप खुद सोचो क्या होगा, मैं लेख रहे नहीं हूँ, 1 by 5 is equal to 20%, 1 by 10 is equal to 10%, right, 1 by 15, 1 by 15 क्या हो जाएगा, 1 by 3, multiply 1 by 5, 1 by 3 बाहर, यह अंदर क्या आगया, 20%, ठीक है, इसका 20% अगर निकालेंगे हम, तो यह बड़ा simple हो जाता है, इसकी calculation करनी, तो यह हमारे पास आजाएगा, 6.66 percentage, right, आप लोगों को औरल यह values को याद करना है, आपको याद होना चाहिए, 1 by 2 is equal to 50%, 1 by 3 is equal to 33.33%, 1 by 4 is equal to 25%, 1 by 5 is equal to 20%, 1 by 6 is equal to, उसकी calculation करके 16.66, ठीक है, जैसे 1.6 है न, 16.66 है, लेकिन अगर 1 by 15 हो, 6.66 percentage आएगा, right, ऐसे आप combination बना के याद रख सकते हो, ठीक है जी, अब हमने 1 by 2 कर लिया, 2 का multiple कर लिया, 3 का multiple कर लिया, 5 कर लिया, क्या रह गया, यहाँ पे हमारा 7, 7 वाली terms को solve करने, start करने है, तो आपको याद रखना है 1 by 7 की value, right, तो 1 by 7 की value आपको याद रखनी है, that is 14.28 percent, अब अगर 1 by 14 करना हो, तो वो 1 by 7 multiply 1 by 2, 1 by 2 multiply 14.28, इसको divide करना बहुत easy हो जाता है, हमारे लिए exam में, 7.14, right, ठीक है, अब आगे 14 हमने solve कर लिया, 1 by 7 हो गया, 1 by 14 हो गया, 1 by 3 हो गया, 1 by 10 हो गया, 1 by 9 हो गया, ठीक है जी, तो ऐसे हम इन short cuts को use करके, exam में solve कर सकते हैं, अब last में हम discuss करेंगे very important formulas, ठीक है, हाँ जी, very important में हम देखते हैं, मैंने पहले लिखा है 1 by 3, तो आपकी याद होगा, 1 by 3 क्या बुला था आपको, 33.33, 1 by 4 कितना था बताएं, सोचें, ये क्या है, 25, 25, 1 by 5 क्या है, सोचें, 20%, 1 by 6 क्या है, 16.66, 1 by 7 क्या है, 14.28, 1 by 9 क्या था, किसका opposite था वो, 11 का, 11.11, अब अगर हमारे 1 by 3 याद है, तो exam में हमें एक fraction solve करनी आगी, 2 by 3, तो 2 by 3 को हम कैसे solve कर सकते हैं, ऐसे, 1 by 3 की value क्या है, हमें पताएं, 3, 3, 3, 6, 6, 6, 6, percentage, तो हमारे लिए 2 by 3 को solve करना very easy हो गया, यहाँ पर, ठीक है, exam में आपको भी पता है, D.I. को solve करने के लिए आपके पास इतना time नहीं होता, तो अभी हमने यहाँ पे solve करना है, 3 by 4 को, 3 multiply 25%, वो क्या हो गया, 75%, राइट, 1 by 4 हमें पता है, हमने solve करना है, 1 by 5 पता है, 2 by 5 करना है, क्या आजाएगा, that is 40%, अगर 3 by 5 करना हो, तो वो क्या आजाएगा, आप खुद सोचें, ठीक है, 3 by 5 का यहाँ पे आप अंसर खुद बताएं भी क्या आजाएगा, comment में आप बाद में लिख सकते हैं, 4 by 5 का आप अंसर लिखें, क्या आएगा, ठीक है, तो आपने जस्ट कुछ values याद रखी है, उनको लेके आप बाकी की values को easily निकाल सकते हैं, हम 1 by 6 से 5 by 6 निकालना चाहते हैं, 5 by 6, तो we know that 1 by 6 क्या है, 16.66, ठीक है, इसकी multiply कर देंगे हम, multiply करेंगे जब, तो यह आजाएगा, 83.33%, ठीक है, आगे, अगर 1 by 7 ले रहे हैं, तो वहाँ से हम 2 by 7 निकाल सकते हैं, कैसे, 2 multiply 14.28, इसकी multiply कर देंगे, 16.582, 28.56%, आगे मैं fraction आपको लिख रही हूँ, आपने solve करना है, उसको 3 by 7, अंसर में साथ में यह भी लिखना है, भी आप 3 by 7 को solve कर रहे हो, जा 3 by 5 को, ठीक है जी? अब 1 by 9 का क्या था, हमें पता है, 11.11, 11.11, तो इसका अगर 2 by 9 निकालना हो, तो that is very easy, क्या आजाएगा? simple, ठीक है? तो अगर आपको 3 by 9 निकालना हो, देखने को tough लग रहा है, पहले तो, ठीक है? अगर मैं बुलूँ आपको, कि आप 4 by 9 solve करो, तो आपको बड़ा tough लगेगा, पहले 9 से divide करना है, यह वो, तो 1 by 9 का आपको पता है न, 11.11, तो उसकी multiply करतो, 4 से, simple आजाएगा, 4, 4, 4 point, ठीक है? तो यह है हमारा time को save करने का, बहुत ही easy and best method, इसको आप use कर सकते हैं, DI की videos को check कर लेना, और साथ में इन methods को use करना, फिर भी कोई problem हो, आप comment में लिख देना, ठीक है? और channel को subscribe, and bell icon पे click कर लेना, ताकि आपको notification मिलता रहे, paper 1 की practice, अच्छे से करें, क्योंकि आपका, जो test है, clear करने के लिए, UGC net का clear करने के लिए, paper 1 काफी importance रखता है, thanks a lot.